हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं RC low pass filter के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ये जान लेते हैं कि low pass filter क्या होता है। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि low pass filter क्या है। ये एक ऐसा फिल्टर है जो क्या करता है, लो frequency को अलाउ करता है, पास करता है सर्किट थ्रू, और हाई frequency जो भी आता है उसको क्या करता है, एटेन्यूएट करता है। यानी कि जो हाई frequency हम इसमें जब पास करेंगे तो ये क्या कर देगा, उस frequency को रिजेक्ट कर देगा और ओनली अलाउ करेगा लो frequency को। तो इस सर्किट में हम देख लेते हैं, यह हमारा एक आरसी सर्किट है जिसमें हमने आउटपुट कैपेसिटर के अक्रॉस में लिया है और इनपुट हमने इस टर्मिनल पे दिया है। तो जो रिएक्टेंस होगा कैपेसिटर का वो क्या हो जाएगा, हमको पता है कि रिएक्टेंस होता है वन अपॉन ओमेगा सी। तो इसको जब हम लोग और डिराइव करेंगे तो ओमेगा के इक्वल हम टू पाई एफ लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा रिएक्टेंस इसका one upon two pi F C. इस केस में हम क्या देखते हैं कि यदि हमने frequency डिक्रीज की, यानी कि लो frequency जब हम दे रहे हैं तो हमारा रिएक्टेंस क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, जो हमारी इस सर्किट के आउटपुट है वो नियरली अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू हो जाएगा वी इन। और जब हम लोग हाई frequency देंगे तो ये इसका जो रिएक्टेंस है वो क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा, जिसके कारण से क्या होगा, जो हमारा वी आउट हो रहा है वो जीरो के इक्वल टू आ जाएगा, नियरली इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो इस सर्किट से हम लोग ये देख सकते हैं कि हाई frequency को ये क्या कर रहा है, एटेन्यूएट कर रहा है, और लो frequency को क्या कर रहा है, पास कर रहा है, जो कि एक low pass filter का काम है। इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, RC low pass filter. अब इसके transfer function की बात कर लेते हैं। तो हमको पता है कि लेप्लास डोमेन में इसको हम सी का क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन एस सी लिख सकते हैं। तो वोल्टेज डिवाइडर रूल जब हम लगाएंगे इस सर्किट में तो क्या हो जाएगा, हमारा जो वी आउट है वो क्या हो जाएगा, V in into one upon S C divide by R plus one upon S C. क्योंकि हम आउटपुट कैपेसिटर से ले रहे हैं इसलिए हमारा कैपेसिटर का जो ड्रॉप है वो कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। V out upon V in S जो होगा वो कितना हो जाएगा, one upon S C divided by one plus S C R divided by S C. S C S C cancel out हो जाएगा, तो यह हमारा फाइनली क्या आ जाएगा, equation one upon one plus S C R. तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा, तो transfer function जो हमारा होगा कितना हो जाएगा, one upon one plus S C R. ये हमारा हो गया transfer function. और हमको पता है कि S equal to J omega होता है, तो जब हम इसकी वैल्यू जे ओमेगा के फॉर्म में रख देंगे, इमेजिनरी फॉर्म में रखेंगे, तो क्या हो जाएगा, हमारा जो इक्वेशन है वो क्या हो जाएगा, H of J omega is equal to one upon one plus J omega C R. ये हमारा क्या हो गया, transfer function हो गया। तो हमने इस प्रकार से देख लिया, ये क्या हो गया इसका transfer function of RC low pass filter. अब हम इसका frequency response देख लेते हैं। तो frequency response में अभी हम लोगों ने transfer function देख लिया, जो हमारा क्या था, H of j omega is equal to one upon one plus j omega C R. तो इसकी जब हम frequency response में magnitude निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, magnitude को हमको पता है one upon root under x component के square minus y component square हो जाता है। तो एक्स कंपोनेंट हमारा वन था तो वन स्क्वायर यानी कि वन हो गया, और वाई कंपोनेंट हमारा जे ओमेगा सी आर था, तो जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो J square omega C R का होल स्क्वायर होगा, तो जे स्क्वायर का एक वैल्यू कितना हो जाता है माइनस वन, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा। इसलिए हमारा जो फाइनल magnitude response का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा one upon root under one plus omega C R whole square. ये हमारा क्या हो गया, magnitude हो गया frequency response का। अब इसका जो phase response होगा वो कितना हो जाएगा, तो minus tan inverse Y component by x component होता है, तो j omega C R divided by क्या हो जाएगा one, that is equal to हो जाएगा minus tan inverse omega C R. ये हमारा हो गया phase response. अब magnitude response को हम लोग देख लेते हैं। जब हमने ओमेगा की वैल्यू जीरो ली उस केस में जो हमारा magnitude ऑफ frequency response का जो magnitude हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। और जिस केस में हमने ओमेगा की वैल्यू इन्फिनिटी ले रखी है उस केस में हमारा जो इसका वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो। और जब हम omega equal to C R लेते हैं उस केस में हमारा जो वैल्यू हो जाएगा, magnitude हो जाएगा frequency response का, वो क्या हो जाएगा one upon root under two, जो कि हमारी कट ऑफ frequency है। तो इस फिगर से हम लोग देख सकते हैं, इस ग्राफ में हम लोगों ने क्या देखा कि जब हमारी ओमेगा की वैल्यू जीरो है तो हमारा जो magnitude आ रहा है वन आ रहा है। जब इसको बढ़ा के फर्दर हमने one upon C R value लिया है उस केस में हमारा क्या हो रहा है, magnitude one upon root under two हो रहा है। तो ये क्या है, ये कौन सी frequency हो गई, ये कट ऑफ frequency हो गई जिसपे हमारा value one upon root two आ रहा है। और जब हमने ओमेगा का वैल्यू इन्फिनिटी ले रखा है तो उस केस में हमारा नियर इक्वल टू जीरो आ रहा है, यानी कि जीरो ही आ रहा है। तो ये frequency ग्राफ ऐसे बनते जाएगा। तो ये हमारा हो गया magnitude ऑफ frequency response. अब इसका हम फेज भी देख लेते हैं। तो जब हम लोग फेज की बात करते हैं तो हम लोगों को पता है कि फेज का जो एंगल होता है वो कितना minus tan inverse omega C R होता है। तो अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, ओमेगा की वैल्यू जब जीरो पुट करेंगे तो उस केस में हमारा जो एंगल है वो कितना हो जाएगा जीरो डिग्री। और जब हमने ओमेगा की वैल्यू इन्फिनिटी ली रखी है उस केस में हमारा वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस नाइन्टी। और जब omega equal to one upon C R हम लेते हैं उस केस में हमारी जो वैल्यू आती है एंगल की वो हो जाएगी माइनस फोर्टी फाइव, जो कि हमारी कट ऑफ frequency की रेंज है।
तो इसका ग्राफ देख लेते हैं। इस ग्राफ में हम लोग देख सकते हैं जब हमारी ओमेगा की वैल्यू जीरो है उस केस में हमारा कितना आ रहा है, जो एंगल आ रहा है वो सिर्फ जीरो आ रहा है। फर्दर जब हमारी ओमेगा का वैल्यू हमने वन अपॉन सी आर लिया हुआ है अथवा आर सी लिया हुआ है, उस केस में हमारा जो एंगल है वो कितना आ रहा है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री। तो हमारा जो ये एंगल हो गया ये हो गया माइनस फोर्टी फाइव डिग्री। और जब हमने इसकी वैल्यू इन्फिनिटी ले रखी है, ओमेगा की वैल्यू इन्फिनिटी ले रखी है, उस केस में हमारा माइनस नाइन्टी डिग्री आएगा। तो माइनस नाइन्टी डिग्री ये हो गया। तो इसमें हमने देख लिया ये हमारा टोटल क्या हो गया, phase response हो गया किसकी, RC low pass filter की। तो इस video में हम लोगों ने क्या क्या देखा कि हमने RC low pass filter देखा, उसका transfer function और frequency response देखा, इसका magnitude देखा और इसकी phase response देखी हमने। तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। तो अभी के लिए धन्यवाद।